Hello friends, welcome back to Mahira'z Kitchen. तो चलिए आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि चिकन को मैरिनेट कैसे करें और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। इसे करी में भी बना सकते हैं, आप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन ये मैं करी के लिए बना रही हूँ। और इसे हम अच्छे से वॉश करके लेंगे। अच्छे से इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, इसका पानी बिल्कुल निकाल देंगे। और ये मैंने 500 ग्राम मैंने चिकन लिया है और अच्छे से इसे वॉश कर लिया है। तो बस इसे हम इसमें तो कुछ मसाले ऐड करेंगे। इसमें हम डालेंगे नमक, पहले यूज़ करेंगे इसमें। तो ये मैंने ले लिया है नमक, हाफ टी स्पून लिया है। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, क्योंकि नमक हमें इसमें बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करना है, क्योंकि ग्रेवी में बनाना है इसे। तो नमक इस हिसाब से डालें। और वन एंड हाफ टी स्पून मैंने लिया जिंजर गार्लिक पेस्ट, इसको भी इसमें ऐड करेंगे। और इसी के साथ इसमें डालेंगे वन टीस्पून नींबू का रस, यानी आधा नींबू का रस। और हाफ टी स्पून मैंने लिया है लाल मिर्च का पाउडर। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर। और इन सारे मसालों को हमें मिक्स करना है अच्छे से। ये वन टीस्पून मैंने लिया है कॉर्नफ्लावर, इसको इसमें मिक्स करेंगे। बस ध्यान रहे कि अगर इसे करी में आपको फ्राई नहीं करना है तो कॉर्नफ्लावर का यूज़ नहीं करना है। अगर आप फ्राई करके ग्रेवी बनाएंगे तभी आप कॉर्नफ्लावर का इसमें यूज़ करें। अगर बिना फ्राई किए आप बनाएंगे तो इसमें आप दही डाल सकते हैं। थ्री टेबल स्पून इसमें दही, दही बिल्कुल खट्टा नहीं होना चाहिए, आप इसकी जगह दही डाल सकते हैं अगर आपको फ्राई नहीं करना है चिकन। तो मैं इसे फ्राई करके बनाऊंगी, तो इसलिए मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर का यूज़ किया है। तो बस इसे हम मैरिनेट करके और इसे रख देंगे आधे घंटे के लिए। अब अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप 10 से 15 मिनट भी रख सकते हैं, लेकिन आप थोड़ी देर ज़्यादा रखेंगे तो ये टेस्ट बहुत अच्छा आएगा इसका चिकन का। बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। बस इसे फ्राई करके जब आप ग्रेवी में इसे बनाएं, इसको फ्राई करके बहुत ज़्यादा इसे कुक भी नहीं करना है, बस थोड़ा सा हमें इस पर कलर लाने तक ही फ्राई करना है। और उसके बाद इसे निकाल देना है, क्योंकि हमें ग्रेवी में जब भी पकाएंगे इसको तो ये चिकन पूरा अच्छे से कुक हो जाएगा। बस इसे अच्छे से हम मिक्स करके इसे कवर करके छोड़ देंगे 25 से 30 मिनट के लिए। तो इसे आप ज़रूर एक बार इस तरह से ट्राई करिएगा, ये बहुत ही टेस्टी चिकन बनता है। तो ये बिल्कुल आसान है, बहुत ज़्यादा इसमें कोई मसाले भी नहीं यूज़ किए मैंने, बस सिंपल सा मैरिनेट करना है आपको। लेमन का इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है, इसमें कोई स्मेल वगैरह भी नहीं रह जाती है चिकन में। हम इस तरह से अगर मसाले कुछ लगा के रख देते हैं तो। तो बस इसे कवर करके रख देंगे आधे घंटे के लिए और उसके बाद हम इसे फ्राई करके बस आप फटाफट से आप ग्रेवी बना के इसमें ऐड कर सकते हैं। मसालों के साथ थोड़ा सा भून के इसकी ग्रेवी बना सकते हैं।
तो इस तरह से आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो अगर ये वीडियो मेरी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा। तो बस अब इसमें हमें कुछ नहीं करना है, बस फटाफट से इसे हम रख देंगे कवर करके और उसके बाद हम इसे फ्राई करके बना लेंगे ग्रेवी में।